Welcome all of you, आप सभी का स्वागत है आपके इस YouTube channel AD Singh physics पर। तो हमने यूनिट सेकंड इलेक्ट्रॉनिक्स को स्टार्ट किया है। फर्स्ट चैप्टर को हम ऑलमोस्ट कंप्लीट कर चुके हैं। ये सेकंड जो चैप्टर है जिसका नेम दृष्टकरण rectification है। ओके, तो rectification के बारे में पढ़ेंगे। Rectification है क्या? सबसे पहले आप क्या करना है, आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना और आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि डेली आपको नोटिफिकेशन मिल पाए। अब सबसे ज़रूरी बात कि rectification है क्या, what is rectification, दृष्टकरण क्या है, पहले इसको समझेंगे कि दृष्टकरण क्या है, क्यों किया जाता है दृष्टकरण, उसके बाद हम आज इसके टाइप्स पढ़ेंगे। अब देखिए, rectification वह युक्ति है, वह इंस्ट्रूमेंट है जो एसी सोर्स को एक ऐसी युक्ति, एक ऐसी युक्ति जो प्रत्यावर्ती धारा यानी एसी सोर्स को, धारा वोल्टता कह सकते हैं, जो एसी सोर्स को क्या करे, दृष्ट धारा में, दृष्ट धारा में क्या करे, बदल दे, क्या करे, दृष्ट धारा में चेंज कर दे, यानी एसी सोर्स को किस में चेंज कर दे, डीसी सोर्स में चेंज कर दे। ऐसी प्रक्रिया को दृष्टकरण कहा जाता है, rectification कहा जाता है। ओके, तो ऐसी प्रक्रिया को, ऐसे प्रोसेस को rectification कहा जाता है। अब देखिए, आपके पास एक, अ, फिगर दिया गया है, इनपुट वोल्टेज एसी। यदि हम इनपुट के अंदर एसी वोल्टेज लें तो हमें आउटपुट के अंदर कौन सी वोल्टेज होगी, डीसी वोल्टेज प्राप्त होगी। इन चारों मेथड्स का यूजेबल कर। पहला, यदि हम फिल्टर का यूज करें, यदि हम एसी सोर्स इनपुट के लिए फिल्टर का उपयोग किया जाए, यानी उसके बीच में फिल्टर लगा दिया जाए, तो एसी सोर्स को डीसी में कन्वर्ट किया जा सकता है। सेकंड बात देखिए, सेकंड रेक्टिफायर लगाकर, अब रेक्टिफायर यानी दृष्टकारी लगाकर, दृष्टकारी लगाकर यदि हम इन सोर्सेस के बीच में रेक्टिफायर लगा दें तो हम एसी को डीसी में बदल सकते हैं। थर्ड आता है ट्रांसफार्मर। यदि हम ट्रांसफार्मर लगा दिए जाए, ट्रांसफार्मर से भी क्या होगा, एसी टू डीसी में कन्वर्ट किया जा सकता है। और या वोल्टेज सोर्स लगा दिया जाए, क्या लगा दिया जाए, वोल्टेज स्रोत लगा दिया जाए। इन चारों प्रक्रिया से एसी सोर्स को डीसी सोर्स में कन्वर्ट किया जा सकता है, बदला जा सकता है। ओके, तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज बेसिकली हमारे पास जो पहली युक्ति आती है जिसे हम रेक्टिफायर कहते हैं, आज हम रेक्टिफायर पढ़ेंगे। अब देखिए रेक्टिफायर क्या है।
रेक्टिफायर, अब हमने एसी को एसी को डीसी में चेंज करना है, एसी को डीसी में चेंज करना है, तो पहली युक्ति पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है रेक्टिफायर, जिसे हम कहते हैं दृष्टकारी। क्या कहते हैं? दृष्टकारी। अब रेक्टिफायर के बारे में देखिए। अब रेक्टिफायर क्या है? एक ऐसा युक्ति है जो एसी को डीसी में चेंज करती है, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है, और इस सारी प्रक्रिया को हम रेक्टिफिकेशन कहते हैं। अब रेक्टिफायर देखिए, types of rectifier, types of rectifier. अब रेक्टिफायर कितने प्रकार का है और हम कौन सा रेक्टिफायर पढ़ने वाले हैं? रेक्टिफायर बेसिकली दो प्रकार से हैं। First of all half wave rectifier, half wave rectifier जिसे हम कहते हैं अर्ध तरंग दृष्टकारी, अर्ध तरंग दृष्टकारी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिर आता है full wave, full wave rectifier. अब देखिए इसकी कॉपी है, कुछ भी नहीं है, परंतु वेव का डिफरेंस है। एक में अर्ध वेव है यानी हाफ वेव है और दूसरे में फुल वेव को हम प्रसारित कर रहे हैं, तो इसे कहा जाता है पूर्ण तरंग दृष्टकारी। क्या कहा जाता है? पूर्ण तरंग दृष्टकारी। दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं, दोनों ही बड़े शानदार तरीके से पढ़ेंगे। आज हम Half-Wave rectifier के बारे में डिस्कस करेंगे। ओके, तो देखिए प्लीज Half-Wave rectifier हमारे पास किस तरीके से आता है। अब इनको करने का मैं आपको मेथड बताता हूं। इसको <clears throat> अब देखिए, अब हम हाफ वेव करें या फुल वेव करें, हमें यहाँ पर पांच चीजें कैलकुलेट करनी है। हम क्या करेंगे, या तो हाफ वेव या फुल वेव, दोनों में से कोई करें या दोनों करें, तो हमें बेसिकली पांच चीजें करनी है। आप स्टेप समझिएगा, स्टेप बाय स्टेप चलेंगे, बड़ा इजी पैटर्न है, कुछ भी मुश्किल नहीं है इसके अंदर, हाफ वेव और और फुल वेव के अंदर। तो स्टेप बाय स्टेप चलेंगे और स्टेप बताऊंगा, बस आपने इस स्टेप को फॉलो करना है और आपको ये डेरिवेशन कंप्लीट करना है। देखिए पहला स्टेप क्या होगा, फर्स्ट स्टेप के अंदर आपने क्या करना है, सर्किट डायग्राम बनाना है। क्या बनाना है? सर्किट डायग्राम प्लस क्या बनाना है, ग्राफ बनाना है। पहले आपने सर्किट डायग्राम बनाएंगे कि इसका सर्किट किस तरीके से आता है, हम वो भी सीखेंगे। पहले हम स्टेप देख रहे हैं, फिर आपने ग्राफ बनाना है। उसके बाद पांच पॉइंट हैं, थ्री, फोर और फाइव। अब पांचों पॉइंट की आपने कैलकुलेशन करनी है। पहली कैलकुलेशन है एवरेज, एवरेज वोल्टेज या एवरेज करंट कैलकुलेट करना है। पहले स्टेप के अंदर यानी पहले पॉइंट के अंदर हमें यहाँ पर पांच पॉइंट कैलकुलेट करने हैं। औसत औसत वोल्टेज और औसत धारा का मान कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पर मैं हिंदी में भी लिख रहा हूँ, औसत धारा और औसत वोल्टेज का मान कैलकुलेट करना है। अब सेकंड के अंदर आरएमएस वैल्यू यानी root mean square, root mean square value calculate करनी है, यानी वर्ग माध्य मूल मान, वर्ग माध्य मूल मान किसका, धारा या वोल्टता का।
किसका कैलकुलेट करना है? धारा या वोल्टता का रूट मीन स्क्वायर मान। थर्ड हमारे पास आता है एफिशिएंसी, यानी दक्षता कितनी है, इसकी एफिशिएंसी कितनी होगी Half-Wave rectifier की या full wave rectifier की एफिशिएंसी कितनी होगी, इसकी जो क्षमता कितनी है, कितनी क्षमता का ये एसी सोर्स को डीसी सोर्स में कन्वर्ट करता है, एफिशिएंसी कैलकुलेट करनी है। फिर हमें करना है रिपल फैक्टर। क्या करना है? रिपल फैक्टर, जिसे हम आर से डोनेट करते हैं, उर्मी का गुणांक। उर्मी का गुणांक हमें कैलकुलेट करना है। इसका जो रिपल फैक्टर है, रिपल गुणांक है, वो कितना है, कितने गुना ये हमें फैक्टर यहाँ पर मिलता है। फाइव आता है हमारे पास, हमारे पास जो फाइव आता है, यहाँ हम एफ पी एल जिसे कहते हैं, या हम इसे कहते हैं कि पश्च बाईस के अंदर, या हम इसे इस, इस तरीके से भी कहते हैं, इसको हम पीक इनवर्स वोल्टेज या पीक इनवर्स वैल्यू कहते हैं, पीक इनवर्स वैल्यू यानी पी I L. Okay, तो ये क्या आएगा हमारे पास? पीक इनवर्स, यानी हम इसे प्रतीप शिखर वोल्टेज भी कहते हैं, प-, प्रतीप शिखर धारा या वोल्टेज, यहाँ प्रतीप शिखर वोल्टेज। ओके, तो ये पांच स्टेप के अंदर हमें कार्रवाई करनी है, इन पांचों स्टेप को कैलकुलेट करना है। आपने इस पैटर्न को सीख लिया तो आपका ये फुल वेव और Half-Wave rectifier बिल्कुल क्लियर होगा। तो चलिए ज्यादा समय खराब ना करते हुए हम चलते हैं Half-Wave rectifier के अंदर, अर्ध तरंग दृष्टकारी के अंदर। ओके, तो दृष्टकारी क्या था? एक ऐसा पैटर्न जिसे एसी टू डीसी में कन्वर्ट किया जा सकता है। मैं स्टेप मिटाऊंगा नहीं, स्टेप मिटाएंगे नहीं अपन। और यहां पर देखिए, अ, यहां पर half wave, half wave rectifier, half wave rectifier. Okay, तो देखिए अर्ध तरंग दृष्टकारी के लिए सबसे पहले सर्किट डायग्राम बनाना है। क्या बनाना है? Circuit diagram. तो सर्किट डायग्राम के लिए मेरे को ये स्टेप रिवाइज करने हैं, आपने इस स्टेप को याद रख लेना, स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप इस स्टेप का, स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। ओके, अब देखिए, अब सर्किट डायग्राम किस तरीके से बनेगा। अब सर्किट डायग्राम बनाने के लिए मेरे पास सबसे पहले आपने क्या लेना है, इनपुट स्रोत लेना है। इनपुट क्या लेना है, स्रोत लेना है। और इनपुट स्रोत के बाद आपने प्रेरकत्व लेनी है, कुंडलियां लेनी है। अब कुंडलियों के लिए ट्रांसफार्मर है तो दो लोहे की छड़ बीच में लगानी है और यहां पर इनवर्स कुंडली लगानी है। यहां पर क्या बनाना है, ट्रांसफार्मर बनाना है। अब ट्रांसफार्मर बनाने के लिए आपने पीएन डायोड लगाना है। क्या लगाना है, पीएन डायोड। और पीएन डायोड को आरएल यानी लोड प्रतिरोध से कनेक्ट करना है और आउटपुट क्या करनी है हमारे पास, प्राप्त करनी है।
ओके, तो बहुत सिंपल सा डायग्राम है, सिंपल सा सर्किट है। ई आई जो है E I zero sine omega T, यानी जो साइन वेव जो हमारे पास है इनपुट वोल्टेज कहा जाता है, इसे क्या कहा जाता है, इनपुट वोल्टेज। ये हमारा पी है पार्ट, ये हमारा एन है, ये आर एल प्रतिरोध है। ओके, और ये लोहे की छड़ जो आपने क्या लगानी है इसके अंदर फिट करनी है। ओके, तो इन सभी पैटर्न से आपने कैलकुलेशन करनी है, और जिसे हम आर एफ कहते हैं, आप इसको बड़े ही सिस्टमेटिक तरीके से बनाना। ओके, तो ये हमारे पास हुआ Half-Wave rectifier का एग्जाम्पल, जो सर्किट डायग्राम। यदि फुल वेव करना है तो हमें दो डायोड लगाने होंगे, दो डायोड हमें यहाँ पर प्रतिपादित करने होंगे। अब देखिए, अब हमारे पास दो तरीके से क्या है, ग्राफिकल रिप्रेजेंट है, दो तरीके से ग्राफिकल रिप्रेजेंट दिखा रहा हूं आपको। अब सबसे पहले जीरो, ये पाई, ये पाई बाई, सॉरी ये पाई बाई टू, ये पाई और ये हमारे पास two pi. Okay, zero pi two pi, या अपन इसको इस तरीके से कर दें, जीरो पाई से ले ले value, zero pi two pi three pi. अब हमारे पास जो इनपुट सोर्स है वो साइन वेव के अंदर है। जो साइन वेव किस तरीके से होती है, पाई से two pi, three pi, four pi, इस तरीके से। ये हमारी साइन वेव है। ये कहने का मतलब जो ई आई है, ई I am, यानी एम जो होगा वो मैक्सिमम वैल्यू होगी, यहाँ पर एम मैक्सिमम और ई आई जीरो, तो साइन ओमेगा टी। ओके, अब देखिए जो हमें आउटपुट मिलने वाली है, जो आउटपुट मिलेगी, आउटपुट किस तरीके से मिलेगी मेरे पास, ये देखिए, ये जीरो से पाई, ये टू पाई और ये थ्री पाई। अब जो हमें आउटपुट मिलेगी वो हाफ मिलेगी, क्योंकि Half-Wave rectifier है तो हमें आउटपुट वाला सिरा जो होगा वो हाफ मिलेगा। फिर हम यहाँ पर पाई से टू पाई देखें तो ये वाला पोर्शन हमारे पास नहीं मिलने वाला, ये वाला पोर्शन नहीं मिलता, ये सीधा टू पाई से थ्री पाई और इधर यहाँ से इस तरीके से हमारे पास Half-Wave rectifier के अंदर मिलता है, यानी पॉजिटिव वेव्स मिलती हैं। कौन सी मिलती हैं? Positive waves. नेगेटिव वेव्स हमें नहीं मिलती, पॉजिटिव वेव्स मिलती है। इसे कहते हैं पॉजिटिव वेव्स। क्या कहते हैं इसे? Positive waves. और ये हमारा क्या होगा? ई एम होगा, यानी क्या कहेंगे इसको? E M. Okay, तो यहाँ साइन ओमेगा टी। तो इस तरीके का ग्राफिकल रिप्रेजेंट हमारे पास पता होता है। अब हम इनकी कैलकुलेशन करेंगे, कैलकुलेशन से पता करेंगे कि पॉजिटिव वेव क्यों आती है और नेगेटिव वेव क्यों नहीं आती है। ओके, तो ये साइन वेव है और ये हमारे पास Half-Wave rectifier के अंदर है। तो सबसे पहली कैलकुलेशन, कैलकुलेशन से करने के लिए पहले हम फंक्शन डोनेट करेंगे। फंक्शन किस तरीके का होगा, यानी I am जो होगा वो किस तरीके का फंक्शन हमारे पास प्राप्त होगा। अब देखिए, जीरो से ओमेगा टी की वैल्यू कितनी है? Two pi. जीरो से ओमेगा टी की वैल्यू कितनी है? Two pi. अब देखिए, अब पहले वेव के अंदर यानी E M I sine omega T, कहने का मतलब आई साइन ओमेगा टी यानी I am sine omega T, धारा का मान कितना आएगा? I M sine omega T, I M sine omega T कहां पर? जीरो से टू पाई के बीच में।
अब यदि I am की वैल्यू यहाँ पर कैलकुलेट करें तो कितनी है, जीरो से टू पाई के बीच में, जीरो से टू पाई के बीच में वैल्यू कितनी आ रही है यहाँ पर, जीरो आ रही है, यानी जीरो पे जीरो और टू पाई पे जीरो। तो कहने का मतलब फंक्शन हमारा इस तरीके से बनेगा। ओके, तो ये बड़ा ही सिंपल है फंक्शन को बनाने के लिए Half-Wave rectifier के अंदर। अब हमें पहला स्टेप प्रूफ करना है, पहले स्टेप की ओर मूव करना है। क्या निकालना है हमें, एवरेज वोल्टेज और एवरेज क्या निकालना है, करंट निकालना है। एवरेज वोल्टेज और एवरेज करंट, यानी औसत धारा का मान और औसत करंट का मान हमें कैलकुलेट करना है। ओके, तो देखिए I D C calculate करना है। I D C क्या कैलकुलेट करना है, I D C. तो I D C calculate करने के लिए क्या करेंगे, यहां पर I D C के लिए जीरो से टू पाई, क्योंकि लिमिट हमारे पास कितनी है, I D omega T, यानी और del omega T upon zero से two pi del omega T. तो एवरेज कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास इस तरीके का फॉर्मुलेशन होता है। अब देखिए, अब यहां पर जीरो से two pi I D omega T है, तो हम इसको दो पार्ट्स के अंदर क्या कर लेते हैं, इसको तोड़ लेते हैं। क्या कर लेते हैं इसको दो पार्ट्स के अंदर। यहां देखिए, यहां पाई आएगा, जीरो से पाई आएगा यहाँ पर, यहां देखिए जीरो से पाई। ओके, तो यहाँ मिस्टेक है, जीरो से पाई और जीरो से टू पाई के लिए हमारे पास जीरो। अब देखिए जीरो से पाई, तो जीरो से pi I D omega T plus pi से two pi I D omega T, दो पार्ट्स में डिवाइड किया और यहां से जीरो से two pi D omega T. Okay, कुछ भी नहीं किया, जस्ट हमें लिमिट्स को ब्रेक किया है, लिमिट्स को तोड़ा है जीरो से पाई और पाई से टू पाई, क्योंकि हमारे पास लिमिटेशन फॉर्मूले हैं। ओके, अब देखिए, अब हम I D C calculate करना चाहते हैं जीरो से पाई। यहां देखिए जीरो से पाई के लिए I D omega T कितना आएगा, जीरो आएगा। क्या आएगा, जीरो प्लस पाई से टू पाई के लिए, यानी हमारे पास जीरो से पाई के लिए, सॉरी यहां जीरो से पाई के लिए कितना आएगा, जीरो से पाई के लिए I M sine omega T. Okay, zero से पाई के लिए, तो यहां डी ओमेगा टी हमारे पास ऑलरेडी आया, यानी आई की धारा की जो वैल्यू है वो जीरो से पाई के बीच में इतनी है। सेकंड देखिए, पाई से टू पाई के लिए, यानी जीरो से टू पाई के लिए जीरो है, तो पाई से टू पाई के लिए कितनी होगी, जीरो होगी, प्लस के अंदर जीरो, अपॉन के अंदर जो वैल्यू कितनी है, जीरो से two pi D omega T, zero से टू पाई कितना आ गया, डी ओमेगा टी आ गया। ओके, और डी ओमेगा टी यहां से कैलकुलेट करेंगे, देखिए कितना आएगा, omega T two pi minus आएगा, लिमिट है, तो यहाँ इसकी वैल्यू कितनी आ गई, वन बाई टू पाई। तो यहाँ से जीरो से pi I M sine omega T D omega T, ये मेरे पास क्या आ गया, इंटीग्रेशन का फॉर्मूला।
ओके, अब इस इंटीग्रेशन को कैलकुलेट करेंगे और I D C की वैल्यू यानी आई धारा को जो डीसी वैल्यू है, धारा का औसत मान है, हम यहाँ से कैलकुलेट करने वाले हैं। ओके, तो देखिए I am बाहर आ जाएगा। I D C calculate करने के लिए I am बाहर, टू पाई बाहर। साइन का इंटीग्रेशन क्या होता है, माइनस का कोस ओमेगा टी। साइन का इंटीग्रेशन माइनस का कोस ओमेगा टी, तो क्या आएगा यहाँ से, माइनस का कोस ओमेगा टी जीरो से पाई। ओके, लिमिट रखिए आप, I M upon two pi minus का कोस क्या आएगा, टी की जगह पाई, और यहाँ से क्या आएगा, कोस जीरो। ओके, तो ये मेरे पास आ गई वैल्यू कोस पाई और cos zero. Minus one cos pi कितना होगा हमारे पास, अब यहां देखिए आप कोस पाई कितना होगा, I D C calculate करना है हमें, तो क्या होगा I M upon two pi minus one minus one, क्योंकि कोस पाई वन और cos mine cos zero minus cos pi one, तो यहां से माइनस वन माइनस वन मेरे पास आई कैलकुलेट। ओके, और यहाँ माइनस ऑलरेडी है तो माइनस को मैंने बाहर ले लिया और ये मेरे पास वैल्यू, तो I D C की वैल्यू कितनी आई, माइनस का I M two pi into two minus का टू और टू और टू पॉजिटिव, यानी I am कितना आ गया मेरे पास, I am आ गया I D C I M upon pi. Okay, तो ये मेरे पास आई वैल्यूज, ये मेरे पास आई वैल्यू। अब देखिए, अब I am क्या है, I am यानी आई मैक्सिमम कितना है, आई मैक्सिमम की वैल्यू हमारे पास कितनी प्राप्त होती है, तो देखिए आप I am की वैल्यू देखिए आप, यहां पर मेरे पास क्या है, एक पहला सोर्स जो है जिसे हम कहते हैं पहला सोर्स। ओके, तो ये मेरे पास आ गया ई एम। धारा का मान क्या होता है, वोल्टता बटे प्रतिरोध, यदि धारा का मान वोल्टेज बटे प्रतिरोध। अब देखिए प्रतिरोध कौन सा है, एक तो आर एल प्रेरकत्व वाला, एक आर एल वाला, और ये मेरे पास क्या पी एन जंक्शन के लिए क्या होगा, पी एन जंक्शन के लिए आर एफ यानी फिल्टर और हमारे पास प्रतिरोध। ओके, तो ये मेरे पास आएगा I am का फॉर्मूला। ये मेरे पास क्या आता है, I am का फॉर्मूला। अब देखिए आर एस जो है, जो मेरे पास आर एस और आर एफ यानी इन दोनों प्रेरकत्व कुंडलियों के कारण ये टोटल कितना होगा, ई एम होगा R, R plus R L, और ये मेरे पास आ गया I am. Okay, तो ये मेरे पास आ गया I am की वैल्यू। तो यहां पर आपने क्या लिखना है, यहां पर लिखना है I D C क्या आ जाएगा I am की वैल्यू, ई एम क्या आ जाएगा I L की value, E M pi plus pi R plus R L, R plus R L, और यही हमारा क्या है, औसत धारा का मान। औसत धारा का मान हमने यहां से फर्स्ट स्टेप को कैलकुलेट कर लिया है। ओके, तो ये हमारा फर्स्ट स्टेप आया। फर्स्ट स्टेप को हमने एज it is calculate किया है। क्या आया था फर्स्ट स्टेप? I D C. तो हम यहाँ पर साइड के अंदर लिखेंगे इसको I D C क्या आ गया, E M pi R plus R L. Okay, ये हमारा फर्स्ट स्टेप आया। ओके, तो बड़ा इजी है, कुछ भी नहीं है इसके अंदर। सेकंड स्टेप की ओर चलते हैं। सेकंड स्टेप क्या था हमारा? सेकंड स्टेप के अंदर देखिए, सेकंड स्टेप के अंदर हमें कैलकुलेट करना था रूट मीन स्क्वायर, यानी वर्ग माध्य मूल मान। क्या निकालना था? रूट मीन स्क्वायर निकालना था, वर्ग माध्य मूल मान। तो क्या होगा रूट मीन स्क्वायर? यहां पर धारा वोल्टता के लिए रूट मीन स्क्वायर क्या होता है? Second part R M S value of voltage up current. Okay, तो आर एम एस वैल्यू क्या होती है, रूट मीन स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, यानी मुझे I R M S calculate करना है। क्या कैलकुलेट करना है? I R M S. तो क्या होगा, आई स्क्वायर का बार, क्या होगा, आई स्क्वायर का बार होगा। ओके, तो मुझे R M S value calculate करनी है और यहां से क्या होगा, यदि मुझे I R M S calculate करनी है, स्क्वायर कीजिए, तो यहां पर स्क्वायर करते ही क्या आएगा मेरे पास, आई बार की स्क्वायर। ओके, आई बार की क्या आ जाएगी मेरे पास, स्क्वायर आ जाएगी। या अपन इसको इस तरीके से पढ़ा रहने दो, क्योंकि हमें I R M S calculate करना है रूट में। अब देखिए, अब रूट के अंदर वैल्यू है आई स्क्वायर की, रूट के अंदर किसकी वैल्यू है, आई स्क्वायर की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है, आई स्क्वायर बार की हमें वैल्यू कैलकुलेट करनी है। तो क्या करेंगे, यहाँ से जीरो से two pi I square sine omega t d omega t, okay, upon के अंदर जीरो से two pi d omega t. Okay, तो ये आर एम एस वैल्यू देखिए, I R M S कितना आएगा रूट के अंदर। अब आई स्क्वायर की वैल्यू है, कितनी वैल्यू है, आई स्क्वायर। तो यहां से क्या होगा, जीरो से pi I square sine omega t, यहां पर आपने साइन ही लगाना है क्योंकि हमारे पास जो फंक्शन है वो डी टी के अंदर है, साइन वाला तो बाद में आएगा फंक्शन। ओके, अब I d omega t plus zero से पाई से टू पाई क्या आ जाएगा, I square d omega t. Okay, और जीरो से टू पाई ये मेरे पास कितना है, डी ओमेगा टी। अब देखिए, अब यहां से जीरो से पाई के लिए क्या होता था, साइन हम लगाते थे, और पाई से टू पाई के लिए हमारे पास जीरो है, यानी जीरो से पाई के लिए साइन वेव और पाई से टू पाई के लिए जीरो। तो यहां पर क्या आ जाएगा मेरे पास, रूट के अंदर जीरो से pi I square sine omega t d omega t, और ये नीचे मेरे पास कितना आ जाएगा, टू पाई, कितना आ जाएगा, रूट के अंदर टू पाई वैल्यूज मेरे पास प्राप्त हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, टू पाई। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, I R M S. Okay, I R M S की स्क्वायर कीजिए, यदि हम स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर वैल्यू कितनी आएगी, one upon two pi, root के अंदर जीरो से pi I square sine omega t d omega t. Okay, square कर दी मैंने यहाँ पर। स्क्वायर करते ही क्या होगा, स्क्वायर करते ही क्या होगा, आई स्क्वायर बाहर, यानी I square R M S, I square बाहर जीरो से पाई क्या आ जाएगा, sine omega t d omega t, sine omega t d omega t. Okay, sine square आएगा, सॉरी यहाँ साइन है तो साइन की क्या आ जाएगी, स्क्वायर आ जाएगी, क्योंकि हमने क्या किया यहाँ पर स्क्वायर कैलकुलेट किया है। ओके, तो यहाँ पर हमारे पास स्क्वायर कैलकुलेट किया तो स्क्वायर की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी। और यहाँ पर जो आई है वो एम है, यानी हमारे पास मीन वैल्यूज है। ओके, तो ये स्क्वायर आ गया। अब देखिए, अब साइन स्क्वायर को खोलने का तरीका क्या होगा, जीरो से pi one minus two cos omega t, one minus two cos omega t यानी cos two omega t upon two, यानी one minus cos two omega t upon two d omega t. Okay, तो साइन स्क्वायर को खोलने का ये हमारे पास होता है पैटर्न। ओके, अब देखिए, अब अलग-अलग करना है आपने, अलग-अलग कर लीजिए। क्या आएगा, I square R M S I M की स्क्वायर अपॉन टू, जीरो से pi one minus cos two omega t d omega t. और जिस स्टूडेंट को ये नहीं पता लगा कि सर ने ये स्टेप कहाँ से लिखा, तो two sine square omega t होता है one minus cos two omega t. तो ये हमारे पास फॉर्मूला होता है, बाय फॉर्मूला, मैथमेटिकल फॉर्मूला आता है। ओके, तो यहाँ से हमारे पास वैल्यूज प्राप्त होगी। ओके, तो मेरे पास जो टू पाई था वो उसके साथ में है, टू पाई भी लगाना है आपने, छोड़ना नहीं है कोई भी step, two into two pi. अब देखिए, अब यहाँ से कैलकुलेट करनी है जीरो से पाई की वैल्यू। किसकी वैल्यू कैलकुलेट करनी है, जीरो से पाई की वैल्यू। तो यहाँ इंटीग्रेशन करिए सबसे पहले आप, I square R M S I M की स्क्वायर अपॉन फोर पाई, यहाँ पर इंटीग्रेशन करेंगे omega t. Okay, omega t आएगा, और कोस टू ओमेगा टी का इंटीग्रेशन क्या होगा, साइन टू ओमेगा टी, यानी कोस का sine two omega t upon two, okay, और लिमिट जीरो से पाई। तो लिमिट लगाइए आप, आई, I am की स्क्वायर अपॉन फोर पाई, यहाँ I square R M S, okay, क्या आएगा यहाँ पर, पाई क्या आएगा यहाँ पर? पाई टी। ओके, तो यहाँ पर पाई आ गया मेरे पास, पाई की वैल्यू आ गई, ओमेगा टी की वैल्यू रखनी हमने पाई माइनस का sine two pi upon two और माइनस का जीरो और साइन का zero, upper limit minus lower limit. तो क्या आएगा? I square R M S I M की square upon four pi, I M N square upon four pi. और यहाँ पर मेरे पास वैल्यू कितनी आ जाएगी? Sine two pi, sine pi, sine two pi कितना होगा? जीरो। साइन वेव से देखो ये sine zero zero, sine pi zero, sine two pi zero, तो यहाँ पर पाई और सारी की वैल्यू जीरो। तो यहाँ पाई से पाई कैंसिल, I am की square upon four, I square R M S की स्क्वायर। ओके, और I R M S कितना आएगा मेरे पास? I R M S, I R M S आ गया यहाँ से I R M S यानी root mean square, root upon I M की स्क्वायर अपॉन फोर यानी I am upon two. क्या आ गया मेरे पास? I am upon two. और यहाँ से I R M S क्या आ गया? I R M S की वैल्यू कितनी आ गई? I am की वैल्यू रखिए आप, I R M S आ गया E M upon pi R plus R L. Okay, root mean square की वैल्यू ये हमारे पास प्राप्त होती है। ओके, यहाँ टू नहीं आएगा, यहाँ पाई नहीं टू आएगा। ओके, तो ये हमारे पास वैल्यूज प्राप्त होती है। तो सेकंड स्टेप हमने कैलकुलेट किया रूट मीन स्केल यानी वर्ग माध्य मूल मान का मान वैल्यू हमने कैलकुलेट की है। ओके, तो थर्ड स्टेप की ओर चलिए। थर्ड स्टेप क्या कैलकुलेट करना था? थर्ड स्टेप के अंदर हमें एफिशिएंसी कैलकुलेट करनी थी। क्या करनी थी? एफिशिएंसी कैलकुलेट करनी थी, दक्षता कैलकुलेट करनी थी। अब देखिए, अब एफिशिएंसी कैलकुलेट करने के लिए, दक्षता कैलकुलेट करने के लिए इसका एक फॉर्मूला है, मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूला। एफिशिएंसी को नीटा से लिखा जाता है, पीएसी यानी इनपुट वोल्टेज, यानी मेरे पास क्या आएगी? इनपुट वोल्टेज अपॉन पीडीसी यानी आउटपुट वोल्टेज इनटू हंड्रेड प्रतिशत यानी हंड्रेड परसेंट। ओके, तो ये इसका क्या है? इसका फॉर्मूला है। क्या है इसका फॉर्मूला? अब देखिए, अब यहां पर आपने समझना है I R M S जो है वो क्या है? इनपुट वोल्ट, इनपुट करंट। क्या है मेरे पास? इनपुट करंट। ओके, और I dash R M S क्या है? आउटपुट करंट। क्या आ गया? Output current. अब यहां पर वोल्टेज की जगह आप क्या लिख सकते हैं, या अपन यहां लिख दें input DC, input DC power यानी एसी पावर, और यहां पर आउटपुट डीसी पावर। ओके, और इनटू हंड्रेड प्रतिशत। अब देखिए, सबसे पहले हमें पीएसी कैलकुलेट करना है। पीएसी पता होना चाहिए और पीडीसी पता होना चाहिए। पीएसी क्या होगा, यानी इनपुट एसी सोर्स क्या होगा, आई स्क्वायर डीसी I square D C into R L, यानी I D C जो वैल्यू है वो आर एल के क्या है, मल्टीप्लिकेशन के है। और आई स्क्वेयर डी सी क्या है, I square R M S upon pi square into R L, समीकरण नंबर फर्स्ट। कहाँ से आया, आई स्क्वेयर डी सी की जो वैल्यू हमने कैलकुलेट की है I square R M S upon pi square. Okay, और यहाँ क्या आएगा, I square A C into R plus R L, यानी जो मेरे पास प्रतिरोध है वो लोड प्रतिरोध के क्या है, बराबर है। तो यहाँ पर क्या आएगा, I square R M S upon four into R plus R L, समीकरण नंबर सेकंड। बस कुछ भी नहीं करना आपने, इन दोनों की वैल्यूज को आपने यहाँ पर पुट करना है, नीटा में पुट कीजिए आप। क्या आएगा यहाँ पर, आई स्क्वेयर पी ए सी, तो I square R M S upon pi square into R L, upon के अंदर क्या आएगा, I square R M S upon four R plus R L into hundred प्रतिशत, क्या आ जाएगा, इंटू हंड्रेड प्रतिशत। ओके, अब कैलकुलेट करना है। अब यहाँ ये 400 ऊपर जाएगा, 4 जाते ही ये कितना बन गया, 400, कितना बन गया, 400। ओके, और 400 प्रतिशत के साथ 400 ऑलरेडी है और पाई स्क्वायर के साथ पाई स्क्वायर। अब देखिए, अब I square R M S की value, I square R M S की वैल्यू कैंसिल, तो मेरे पास यहाँ आर एल और यहाँ आर प्लस आर एल बच गया। ओके, तो नीटा की वैल्यू मेरे पास इस तरीके से डिफाइंड हुई। तो 400 की प्रतिशत अपॉन पाई स्क्वायर। ओके, अब आर एल ऊपर है, मैं आर एल कॉमन ले रहा हूँ, आर प्लस यानी यहाँ पर क्या कॉमन लेने पर one plus R upon R L. Okay, one plus R upon R L, और ये मेरे पास क्या बना, एक तरीके का फॉर्मूला बना। अब देखिए are is less than है आर एल के, चूंकि आर छोटा है आर एल से, क्योंकि हमारे पास लोड प्रतिरोध जो है वो आर एल से क्या छोटा है, तो ये नेग्लिजिबल होगा, यानी ये जीरो होगा। तो क्या बच गया मेरे पास, 400 प्रतिशत upon pi square into R L upon R L, R L से आर एल कैंसिल, तो 400 प्रतिशत अपॉन पाई स्क्वायर नीटा की वैल्यू हमारे पास प्राप्त हुई। और ये नीटा किस तरीके से कैलकुलेट होगा, पाई स्क्वायर, यदि कैलकुलेशन करें 40.6 प्रतिशत इसकी कितनी आती है एफिशिएंसी, दक्षता हमारे पास प्राप्त होती है। यानी Half wave rectifier की जो एफिशिएंसी होगी वो 40.6 प्रतिशत हमारे पास प्राप्त होगी। ओके, तो आपने यहाँ पर थर्ड स्टेप का जो नोट कर देना है, क्या इसकी एफिशिएंसी कितनी है, 40.6 प्रतिशत। ओके, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। ओके, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट देखिए रिपल फैक्टर, उर्मिका गुणांक, क्या कहते हैं रिपल फैक्टर, उर्मिका गुणांक। तो देखिए सबसे पहले हम इसको पढ़ेंगे कि उर्मिका गुणांक रिपल फैक्टर है क्या, रिपल फैक्टर है क्या, इसकी डेफिनेशन क्या कहती है। वो कहता है कि किसी दृष्टकारी के अंदर, किसी रेक्टिफायर के अंदर, रेक्टिफायर के अंदर एसी व डीसी, एसी व डीसी क्या करेंगे, एसी व डीसी का जो कम कॉम्बिनेशन है, कॉम्बिनेशन या इसे मिश्रण कहते हैं, मिश्रण हो उसे हम क्या कहते हैं, रिपल फैक्टर कहा जाता है। यानी एसी और डीसी को जोड़ दिया जाए तो उनसे जो मिलने वाली क्वांटिटीज होगी वो रिपल फैक्टर कहलाएगी। तो एसी और डीसी को जोड़ना है, कहने का मतलब I square R M S, okay, I D C plus I dash R square, I dash square R M S, यानी जो मेरे पास पहले इनपुट थी, इनपुट क्या होगी, डीसी और आउटपुट, यानी डीसी और आउटपुट। कहने का मतलब डीसी सोर्स क्या होगा, यहां से I dash DC क्या होगा, I square R M S plus I dash R M S, यानी जो इन सोर्सों से मिलकर बनने वाला सोर्सेज। ओके, तो ये हमारे पास पता होता है, we know that, हम जानते हैं कि I square root mean square की वैल्यू जो है वो I D C और I dash square input, यानी इनपुट और आउटपुट के बराबर होगी। ओके, अब देखिए इस समीकरण को किससे डिवाइड करना आपने, आई स्क्वायर डी सी से भाग देने पर, ओके, आई स्क्वायर डी सी से भाग देने पर, कैलकुलेट करने पर। ओके, अब देखिए, अब आर का फॉर्मूला आप लिख सकते हैं, root mean square of AC and DC upon root mean square AC upon DC upon direct current, upon direct current. Okay, तो इसका ये फॉर्मूला है, आप इसको नोट कीजिएगा। अब भाग देंगे, डिवाइड करेंगे तो I square R M S upon I square D C और यहाँ पर one plus I dash square R M S upon I square D C. Okay, तो ये हमारे पास क्या बना, फॉर्मूला बना। अब फॉर्मूला बनते ही हम क्या कैलकुलेट करेंगे, फॉर्मूला बनते ही अब ये जो होगा, हमने क्या लिखा है, root mean square of A C and D C और अपॉन I dash ए सी। तो root mean square of A C and D C I square D C, तो यहां पर क्या आ गया, ये मेरे पास आ गया R square I square R M S upon I square D C plus minus one और यहाँ आर स्क्वायर आ गया। ओके, और यहाँ आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, रूट में I square R M S I square D C minus का वन, कितना आ गया, माइनस का वन आ गया। अब वैल्यू रखिए आप, क्या आएगी वैल्यू, are बराबर रूट में I R M S क्या आएगा, I square M upon four, I square M upon, sorry I square M upon four. Okay, और यहां पर कितनी वैल्यू आएगी, आई स्क्वायर डी सी की, आई स्क्वायर डी सी की आ जाएगी आई स्क्वायर एम अपॉन कितनी आ जाएगी, I square M upon pi square. Okay, और माइनस का वन, माइनस का वन। Are की वैल्यू देखिए आप, आई स्क्वायर है यहां पर कितनी है फोर, यानी मैं क्या लिख सकता हूं, I am टू की स्क्वायर, ओके। और यहाँ मैं क्या लिख सकता हूँ, I am upon pi, यानी I am upon pi की स्क्वायर और माइनस का वन मेरे पास एज it is है। ओके, माइनस वन की वैल्यू मेरे पास क्या है, एज it is प्राप्त होती है। तो इससे क्या होगी, ये वैल्यू कैंसिल हो जाएगी। कैंसिल होने के बाद मेरे पास क्या बचा, पाई स्क्वायर बाई, या ये क्या बचा, पाई बाई टू की स्क्वायर माइनस का वन, पाई बाई टू की स्क्वायर माइनस का वन। तो पाई बाई टू की स्क्वायर कीजिए आप, करेंगे तो वन पॉइंट फाइव माइनस वन, तो मेरे पास आ गया पॉइंट फाइव रूट के अंदर। ओके, और पॉइंट फाइव रूट के अंदर आया तो मेरे पास वैल्यू कितनी आई, वन पॉइंट टू फाइव, यानी one point two one. Okay, one point two one मेरे पास आ गई वैल्यूज। या अपन इसको ये कह सकते हैं आर जो होगा वो एक सौ इक्कीस प्रतिशत होगा, यानी रिपल जो फैक्टर होगा वो एक सौ इक्कीस प्रतिशत के लगभग हमारे पास प्राप्त होगा। ओके, तो आपने फोर्थ स्टेप क्या लिखना है, फोर्थ स्टेप जो हमारे पास रिपल फैक्टर आया है, रिपल फैक्टर are की वैल्यू कितनी है, वन पॉइंट एक सौ इक्कीस प्रतिशत। ओके, फिफ्थ पॉइंट देखिए आप, फिफ्थ पॉइंट क्या है मेरे पास, जल्दी से देखिए, हमें देखिए peak inverse voltage value, peak inverse, अ, मान। अब क्या कहता है ये प्रतीप शिखर वोल्ट था, वो कहता है किसी, किसी रेक्टिफायर के अंदर, किसी रेक्टिफायर के अंदर क्या करना, किसी रेक्टिफायर के अंदर किसी डायोड में सहन करने वाली, यानी किसी डायोड में सहन करने वाली, यानी उसकी जो मैक्सिमम होगी वाली न्यूनतम वोल्टता क्या होगी, मिनिमम वोल्टेज को क्या कहा जाता है, पी आई वी, यानी पी आई वी कि-, किसके बराबर होगा, ई एम, यानी ई मैक्सिमम के बराबर होगा। ओके, तो ये हमारे पास लास्ट समीकरण प्राप्त होती। तो हमने पांच रिलेशन लिखे हैं, फटाफट पांच रिलेशन कौन कौन से हैं। पहला हमने लिखा एवरेज वोल्टेज कितनी थी, average voltage average current E M, यहाँ पर pi R plus R L, समीकरण नंबर फर्स्ट। सेकंड हमने कैलकुलेट किया R M S value of, R M S value of voltage and current, तो क्या आई थी R M S value, I R M S, I M upon pi, क्या आई थी, I M upon pi. Okay, R M S की वैल्यू हमारे पास इस तरीके से प्राप्त हुई थी, I M S upon pi. Okay, या I R M S upon two आई थी। ओके, अब देखिए थर्ड हमारे पास क्या था, थर्ड हमारे पास एफिशिएंसी, तो एफिशिएंसी कितनी आई थी, फोर्टी पॉइंट सिक्स प्रतिशत। नीटा का फॉर्मूला लगाया था P A C upon P D C into hundred प्रतिशत। ओके, फोर्टी पॉइंट सिक्स। फिर हमने क्या कैलकुलेट किया, फिर हमने कैलकुलेट किया रिपल फैक्टर। रिपल फैक्टर कितना आया था, आर वन पॉइंट वन सिक्स one प्रतिशत, और पी आई वी कितना आया था, E M E maximum. ये पांच वैल्यू हमने कैलकुलेट की। अब बड़े गौर से देखना, अब हमें रीजन पता करना है कि ये पॉजिटिव क्यों आई, ये वैल्यू पॉजिटिव क्यों आई। अब पॉजिटिव साइन के लिए अब देखिए यहाँ पर पॉजिटिव वैल्यू क्यों आई, क्योंकि साइन वेव जो है वो हमारे पास कितना प्राप्त होता है, I am की वैल्यू टू, यानी हमें हाफ वेव ही प्राप्त होती है, यानी रूट आई धारा की जो वैल्यू है वो मैक्सिमम स्टेट से हमें हाफ वैल्यू क्या होती है यहाँ से प्राप्त होती है, यानी हाफ जो वैल्यू है वो हमें यहाँ से क्या होगी, प्राप्त होगी। इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं, इसीलिए हमें इसको क्या कहते हैं, यानी जो हमारे पास रूट मीन स्क्वायर की वैल्यू है वो हाफ प्राप्त होती है, इसलिए हमें हाफ वेव मिलती है, इसीलिए इसका नाम Half-Wave rectifier कहा जाता है। बड़ा ही सिंपल है, स्टेप बाय स्टेप चलना है आपने। पहले स्टेप के अंदर आपने क्या बनाना है, सर्किट डायग्राम और ये ब्लॉक डायग्राम बनाना है। उसके बाद पांच स्टेप हैं, वन बाय वन चलेंगे, आपने फंक्शन को बनाना है, फंक्शन बनाकर इसको कंप्लीट करना है। ओके, तो आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही। आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, यहां से आपके पांच मार्क्स जो हैं वो आपको लेकर जाने हैं इस वीडियो के माध्यम से। आप इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन है और उसको बेल आइकन को प्रेस कर लें। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल है, वहां पर लिंक दिया गया है, आप लिंक को ज्वाइन करें। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया है, वहां पर भी आप ज्वाइन कर लें, ताकि आपको बहुत सारे ऑफर्स, बहुत सारे नोट्स, आपके स्टडी मटेरियल आपको मिल पाए। ओके, तो आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में नए टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप घर रहिए, सुरक्षित रहिए। Thank.